आम का अचार तो सबको पसंद होता है तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि आम का अचार कैसे बनाएँ। आप घर पर ही आसान तरीके से बाज़ार का पैकेट बंद अचार लाने से बेहतर है कि आप घर पर ही आम का अचार बना लें। मार्केट में बहुत तरह के अचार मिल जाते हैं, लेकिन जो स्वाद घर के अचार का होता है वह पैकेट बंद अचार में नहीं होता है। और सबसे बड़ी बात है कि अचार को आप घर पर आसान तरीके से बना सकते हैं। लगता बहुत मुश्किल है मगर बनाना ये बहुत ही आसान होता है। अभी मौसम चल रहा है आम का। बाज़ार में अभी कच्चे आम खूब मिल रहे हैं और ये घर पर अचार बनाने का सही समय है। तो आम का अचार कई तरह से बनाया जाता है, लेकिन आज हम आपको आम का अचार छोटे-छोटे टुकड़े काट कर बनाना बताएंगे। आम खरीदते समय आप इस बात का ध्यान रखिए कि आम रेशे वाला नहीं हो। रेशे वाले आम का अचार टेस्टी नहीं लगता है। तो आप हमारे तरीके से एक बार इसे ज़रूर बना के खाइए और ये बहुत दिनों तक आपका चलेगा अचार। तो चलिए कैसे हमने इसे बनाया है उसके लिए आप पूरी वीडियो देखिएगा। तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे channel easy cooking with Neelu पर। तो हमने यहाँ पे दशहरी आम का इस्तेमाल किया है, ये हमारे घर का आम है और इसे हमने अच्छे से धुल कर साफ़ करके पोंछ लिया है। आम आप जब भी इस्तेमाल करिए उसे अच्छे से धुलिए और उसके बाद साफ़ कपड़े से पोंछ कर सुखा लीजिए, नहीं तो पंखे के नीचे रख दीजिए तभी सूख जाएगा। तो ये खट्टा कम होता है, आप खट्टे आम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बाज़ार से आप ले आइए। और इसमें ना क्या है ना, बीज है, इसमें गुठली नहीं है, गुठली अभी तक नहीं हुई है। आप बाज़ार से गुठली वाला आम भी ले सकते हैं, उसे आप बाज़ार से कटवा लीजिए या घर में काट सकते हैं तो घर में ही काट लीजिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ऊपर का भाग जो है उसे चाकू से काट कर निकाल देंगे। फिर इस बीच से हम इसे दो भागों में कट करेंगे। तो चाकू की मदद से ये आसानी से कट जा रहा है क्योंकि अभी इसमें गुठली नहीं पड़ी है। तो आम का अचार जब भी बनाइए आप बड़े आम का इस्तेमाल करिए। फिर हमें इसे बीच से दो भागों में कट कर लेंगे, उसके बाद इसका बीज निकाल देंगे। अब इसे हम चाकू की मदद से छोटे-छोटे पीस में कर लेते हैं। आम के छोटे-छोटे पीस आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं आप बड़े-बड़े भी पीस रख सकते हैं। बड़े-बड़े पीस है कि एक बार में आप उसे नहीं खा सकते हैं, छोटे पीस में आप एक बार में खा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने आम को इतने बड़े-बड़े पीस में कट कर लिया है। इसी तरह हम सारे आम को काट लेंगे और उसे एक बर्तन में रखते जाएंगे। तो यहाँ पे आम हमने पूरा काट लिया है, ये दो किलो के करीब आम होगा। तो चलिए अब इसे धूप में सुखाते हैं। तो इसमें हमने ना हल्दी लगाया है ना ही नमक, हम इसे ऐसे ही सुखाएंगे। तो, तो एक कॉटन का कपड़ा लीजिए, उसी पे आम को फैलाकर आपको धूप में सुखाना है।
तो हमने यहाँ चादर लिया है, तो इसे चादर को हमने बिछा दिया और इस तरह से हाँ आम के टुकड़ों को हमने इस तरह से रख दिया है। अब इसे हम दो दिन के लिए धूप में अच्छी तरह से सूखने देंगे। अगर आपके यहाँ अच्छी धूप लग रही है तो ये एक दिन में ही अच्छी तरह से सूख जाएगा। हमारे यहाँ कम धूप लगती है, इसलिए हमने इसे दो दिन तक सुखवाया है। तो आम यहाँ देखिए पूरी तरह से सूख चुका है, इसमें पानी बिल्कुल नहीं है। ये दूसरे दिन हम आम का अचार बना रहे हैं। तो इसी तरह आप भी आम को अच्छी तरह से सुखवा कर बनाइएगा, नहीं तो आम का अचार बनाएंगे और कुछ दिन में वो ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने लिया है एक चौथाई कप धनिया, करीब पाँच चम्मच। घर के जो चम्मच होते हैं उसी चम्मच से हमने नाप कर पाँच चम्मच धनिया का इस्तेमाल किया है। और जो मसाला हमने बनाया था वो दो किलो आम के अचार के लिए एकदम परफेक्ट था। तो तीन चम्मच जीरा हमने यहाँ लिया है, दो चम्मच हमने मेथी दाना लिया है। मेथी का इस्तेमाल कम ही करिएगा, नहीं तो आम का अचार कड़वा लगने लगता है। एक चम्मच हमने यहाँ पे कलौंजी ली है। एक चौथाई कप हमने पीली सरसों ली है। अगर आपको पीली सरसों कम पसंद है तो आप काली सरसों ज़्यादा लीजिए। हमने यहाँ पे दो चम्मच काली सरसों ली है, एक चम्मच सौंफ लिया है। सौंफ हमें कम पसंद है इसलिए हम कम डाल रहे हैं। अगर आपको पसंद है तो आप ज़्यादा ले सकते हैं। एक चम्मच हमने यहाँ अजवाइन लिया है। तो सभी मसालों को हम भूज लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखिएगा और गैस पर एक कढ़ाई या पैन चढ़ा दीजिए। पैन जब गर्म हो जाए तो उसमें हम सबसे पहले खड़ी लाल मिर्च भूज रहे हैं। यहाँ बीस से पच्चीस हमने खड़ी लाल मिर्च ली है। तो लो फ्लेम पर हम इसे दो मिनट के लिए भूज लेते हैं। ध्यान रखिएगा मसाले जलने नहीं पाए, नहीं अचार का स्वाद बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा। तो धनिया और जीरा को एक साथ हम भूज रहे हैं लो फ्लेम पे करीब तीन मिनट के लिए, जब तक इसमें अच्छी खुशबू ना आ जाए। उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं सरसों और मेथी। तो सभी मसालों को अलग-अलग करके आप भूज सकते हैं या एक साथ भी भूज सकते हैं। तो मसालों को अलग-अलग भूजने से ये होता है कि वो मसाले जलते नहीं हैं। अगर एक साथ रहता है तो कोई मसाला जल जाता है और कोई मसाला नहीं भुजा पाता है। तो यहाँ पे हमने सौंफ, मंगरेल और अजवाइन को भी हम भूज कर निकाल लेंगे और उसी पैन में हम दो कप सरसों का तेल गरम करेंगे। तेल में से अच्छी तरह धुआं निकलने लगे तब आप गैस फ्लेम बंद करिएगा। तेल को बहुत अच्छे से गर्म करना है और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे तब हम मसाले में इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे अजवाइन, सौंफ और मंगरेल को हमें पीसना नहीं है, उसको ऐसे ही इस्तेमाल करेंगे, इसलिए उसको नहीं पीसेंगे और बाकी मसालों को हम पीस लेते हैं। और अचार जब भी आप बनाइए बड़े बर्तन का इस्तेमाल करिए, उसमें क्या होगा ना, मसालों के साथ आम को मिलाने में आसानी होगी। तो यहाँ पे मसाला हमारा दरदरा पिसा गया है। अब हम लाल खड़ी मिर्च को भी पीस लिए हैं। तो देखिए यहाँ पे कलर कितना बढ़िया दिख रहा है, इसी से अचार बहुत देखने में अच्छा लगता है। तो यहाँ आधा चम्मच हम हींग डाल रहे हैं।
मसालों को थोड़ा खड़ा ही रखना है आपको, एकदम महीन नहीं पीसना है। दो चम्मच हमने यहाँ हल्दी का इस्तेमाल किया है।
एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर हम डाल रहे हैं क्योंकि तीखा हमें कम लग रहा था। एक चौथाई कप से ज़्यादा हमने नमक डाला है। नमक थोड़ा ज़्यादा रखिएगा क्योंकि अचार में नमक पता नहीं चलता, इसलिए नमक थोड़ा ज़्यादा रखिएगा। और उसके बाद इसमें सौंफ, अजवाइन, मंगरेल सब डाल देंगे। और तेल हमारा यहाँ ठंडा हो गया था, पहले सबसे पहले थोड़ा सा तेल डालकर हम मिला लेते हैं। तो इसे आप कलछुल या चम्मच से मिलाइएगा, हाथों से बिल्कुल नहीं मिलाइएगा क्योंकि इसमें मिर्ची पाउडर पड़ी है तो ये हाथों में बहुत लगता है। तो इसमें हम डाल देते हैं सारा तेल। तो तेल हमने एक कप पहले गरम किया था, उसके बाद हमने जब अचार पूरा बनाया था तब हमने एक कप तेल का इस्तेमाल किया है। तो इसे ढक कर रख देते हैं आधा घंटा के लिए। तो आधा घंटा हो गया है, मसाले अच्छी तरह से फूल चुके हैं। दोबारा से हम इसे चम्मच से मिला लेंगे।
तब इसमें डाल देते हैं कटे हुए आम और इसे कलछुल की मदद से बहुत ही बढ़िया से अच्छी तरीके से आपको मिला देना है ताकि जो है मसाला आमों पे अच्छी तरह से लग जाए, क्योंकि आम के साथ मसाला खाने में ही अच्छा लगता है। तो हमने इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिला लिया है। देखिए सारे आम पर मसाले लग चुके हैं और ये देखने में कितना टेस्टी लग रहा है ना। तो इस तरह से आप ज़रूर बनाइए, यकीन मानिए ये आम का अचार जल्दी ख़राब नहीं होता है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो इस तरीके से अगर आपने एक बार आम का अचार बना के खा लिया है तो आप बार-बार इसी तरीके से आम का अचार बना के खाएंगे। अब इसे हम ढक के रख देते हैं पाँच से छः घंटे के लिए। आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं, पर हमने पाँच से छः घंटे के लिए ही रखा था। तो अब इसे देखिए चलाकर देखते हैं। नीचे देखिए पानी बहुत सारा रिलीज हुआ है क्योंकि इसमें नमक पड़ चुका था। तो इसे अच्छी तरह से दोबारा मिला लेते हैं और इसमें हम डाल देते हैं और तेल। तो हमने एक कप तेल और गरम किया और उसे ठंडा किया, फिर इसमें हमें एक चौथाई कप तेल डाल रहे हैं। बाकी अभी हम कंटेनर में डालेंगे।
तो चलिए अब इसे भर देते हैं एक जार में। तो हमने यहाँ कांच के जार का इस्तेमाल किया है, आप प्लास्टिक के जार में भी रख सकते हैं, पर कांच के जार में रखा हुआ अचार बहुत दिनों तक चलता है। तो इस कांच के जार को हमने अच्छे से धुल कर सुखा लिया था और इसमें सारे आम के अचार को रख देंगे
और इसमें ढेर सारा तेल डाल देंगे ताकि जो आम का अचार है वो तेल में डूबा रहे, इससे आम का अचार ख़राब नहीं होगा। और इसे धूप में आप एक दो दिन रखते रहिए और बीच-बीच में इसे धूप लगाते रहिए। और जब भी आम का अचार निकालिए खाने के लिए तो चम्मच का इस्तेमाल करिए, सूखे चम्मच का। हाथ भी बिल्कुल गीला नहीं रहना चाहिए और ढक्कन बहुत ही अच्छी तरह से बंद करके रखा करिए और बीच-बीच में धूप लगाते रहिएगा तो आपका आम का अचार कभी भी नहीं ख़राब होगा।
तो एक बार आप हमारे तरीके से ज़रूर आम का अचार बना के खाइए, ये आपको बहुत पसंद आएगा और आपका आम का अचार जल्दी ख़राब नहीं होगा। तो अगर आपको आज हमारी ये वीडियो पसंद आई हो और आपको आम का अचार बनाना हमारा पसंद आया हो तो हमारी वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तब भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अगर आपके पास हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जाता है तो आप हमारी वीडियो को ज़रूर देख लिया करिए। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें उसको नोटिफिकेशन आपको मिले और आप हमारी वीडियो देख सकें। तो आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए और हमारे चैनल को इसी तरह अपना प्यार देते रहिए और हमें आगे बढ़ाते रहिए। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।